दोस्तों, कल मेरे से एक पेशेंट ने बहुत ही इंटरेस्टिंग सवाल पूछा। उसने बोला कि सर, क्या Hiv का जो वायरस है उसको खत्म किया जा सकता है कैसे? तरीका सुनिए कि जो खून है, जो शरीर का हमारा जो ब्लड है, अगर उसको किसी भी तरीके से पूरी से तरीके से चेंज कर दिया जाए, ठीक है, या फिर शरीर का सारा खून बदल के नया खून डाल दिया जाए, उससे क्या Hiv का वायरस खत्म हो जाएगा या बाहर निकल जाएगा शरीर से? सो, आज के वीडियो में हम लोग यही फाइंड आउट करने वाले हैं, तो बने रहिए वीडियो का अंत तक। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Dr. Manish Sharma और ये जो चैनल है Hiv specialist special channel है। यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ Hiv से रिलेटेड वीडियो मिलने वाला है, तो जो लोग हमारे चैनल पर नए हो फटाफट से सब्सक्राइब कर लो। सो, अभी बात करते हैं वीडियो की। दोस्तों Hiv है, आप सब जानते हैं, मैंने पहले भी वीडियोस बनाए हैं इसके ऊपर कि Hiv एक ऐसी बीमारी है जहां पे जो वायरस होता है वो अपने आप में कॉपीज करता है। जैसे बॉडी के अंदर वायरस गया है, ये अपनी क्लोन्स बनाता है वायरस, ठीक है, एक से चार, एक से दो, दो से चार, चार से आठ, आठ से सोलह, सोलह से बत्तीस, बत्तीस से चौसठ, ऐसे करके ये अपने क्लोन्स बनाता है, ठीक है। अगर एक वायरस का एक बॉडी में एक वायरस गया तो वो अपनी ही लाखों प्रतियां बना लेता है अंदर अंदर ही अंदर, ठीक है। अभी ऐसे में जो हमारा ब्लड होता है, ये हमारे ब्लड में होता है, ये तो आपको पता ही होगा। तो अब ऐसे में क्या करें कि भाई सवाल ये था कि भैया ब्लड अगर पूरा चेंज कर दिया जाए तो, अभी उससे पहले सवाल ये आता है कि ब्लड का काम क्या होता है, सबसे पहले ये जानना जरूरी है। तो ब्लड का जो काम होता है, जरूरी न्यूट्रिशंस हमारी सेल्स तक पहुंचाना, ठीक है, पहला काम, और ऑक्सीजन सेल्स तक पहुंचाना, ठीक है, दूसरा काम, ठीक है। और इसके अलावा जो लिक्विड लिक्विड है वो भी पहुंचाता है, पानी की पूर्ति करता है, और भी बहुत से अलग अलग तरीके के अलग अलग काम होते हैं। पर जो मेन बेसिक काम है कि हमारी जो बॉडी की जो सेल्स होती हैं, ठीक है, वहां पे वो आर्टरीज के थ्रू शुद्ध ब्लड जो होता है वो ऑक्सीजन पहुंचाता है, ठीक है, और न्यूट्रिशन जो खाना होता है वो पहुंचाता है। अभी ऐसे में अगर पूरा ब्लड को एक साथ निकाल दिया जाए तो हमारा शरीर जिंदा नहीं रहेगा, ठीक है। तो ये तरीका तो काम का नहीं है। फिर दूसरा तरीका इसमें यह है कि आप एक साइड से ब्लड निकालो और एक साइड से चढ़ाओ, ठीक है, जैसा कि जो ब्लड कैंसर के पेशेंट्स को देते हैं, ब्लड ट्रांसफ्यूजन होता है वहां पे, ठीक है। तो इसमें क्या होगा कि लाइक एक साइड से ब्लड आ रहा है, एक साइड से निकाल रहे हैं, ठीक है, उसको शुद्ध करके वापस डालते हैं उसके अंदर ब्लड कैंसर में। पर यहाँ पे अपन क्या करेंगे कि लाइक कोई पेशेंट है ओ पॉजिटिव का, ओ पॉजिटिव ब्लड ग्रुप है उसको, तो ओ पॉजिटिव ब्लड ग्रुप उसको चढ़ाया जाए एक साइड से और दूसरे साइड से उसका खून निकाला जाए, तो भी बात नहीं बनने वाली। <clears throat> ठीक है, क्यों? क्योंकि ब्लड तो लाइक अगर वो आपके शरीर से ब्लड निकाल रहे हैं, एक साइड से डाल रहे हैं, एक साइड से निकाल रहे हैं, ठीक है, तो इसका मतलब ये तो है नहीं कि भाई जिस साइड से निकल गया तो सारा ब्लड खाली हो गया, ये तो है ही नहीं। वो जो नया ब्लड आ रहा है वो भी जाके उसी ब्लड में मिल रहा है, तो वो वायरस है वो उसके साथ मिल जाएगा, तो वहां भी खत्म नहीं हो सकता। ठीक है, फिर तीसरा तरीका यह हो सकता भैया कि पूरा ब्लड निकाल दिया जाए एकदम पूरा, और फिर अंदर पानी की डाल के उसको पूरे से धो के फिर पानी को निकाला जाए, ऐसा पॉसिबल नहीं है, ये आप भी जानते हैं। ठीक है, क्योंकि किसी भी इंसान के शरीर को जिंदा रहने के लिए ब्लड चाहिए चाहिए, क्योंकि हार्ट भी है वही पंप करता है, ब्लड ही पंप करता है, तो ऐसा पॉसिबल ही नहीं है कि आपका पूरा ब्लड एक साथ निकाल दिया जाए बॉडी से एक बार के लिए और पूरे से तरीके से उसको साफ किया जाए फिर वापस ब्लड डाला जाए, तो ऐसा पॉसिबल नहीं है, क्योंकि ऐसा अगर आप करेंगे तो पेशेंट इंसान जिंदा नहीं रहेगा सामने वाला। सो टेक्निकली ये पॉसिबल नहीं है आज तक, तो अभी तक तो पॉसिबल नहीं है। फ्यूचर में अगर ऐसा कुछ हो जाए कि लाइक ब्लड अगर ट्रांसफ्यूज कर, नया ब्लड डाल के पुराना निकाल दो और नया डाल दो और उससे पेशेंट का HIV ठीक हो जाए, तो फ्यूचर में अगर ऐसी कोई टेक्निक आ जाए तो कुछ कहा नहीं जा सकता, पर आज के टाइम तक ऐसा पॉसिबल नहीं है। जो जो तरीके हो सकते थे मैंने सारे आपसे डिस्कस किए और किसी में पॉसिबल नहीं है ये चीज़। सो, मेरा यार क्वेश्चन इंटरेस्टिंग था तो मैंने सोचा यार वीडियो बनाया जाए इसके ऊपर, क्योंकि मुझे ऐसे सवाल जब कोई पूछता है ना तो मेरे मन में ऐसा होता है कि यार नहीं यार मेरे को सबके साथ शेयर करना है ये चीज़। सो, अगर आज का वीडियो आपको अच्छा लगता है तो मेक श्योर लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। बाकी मैं मिलता हूँ ऐसी किसी इंटरेस्टिंग जानकारी के साथ एक और नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।